नमस्कार। टेक्नोलॉजी के माध्यम से देश भर के हजारों Jan Aushadhi केंद्रों से जुड़े सभी साथियों को होली की मुबारक और आप सबका इस कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है। अनेक केंद्रों में हमारे कुछ मुख्यमंत्री, मेरे मंत्रिपरिषद के कुछ साथी ये भी वहां मौजूद हैं। आप सभी को दूसरे Jan Aushadhi Diwas की बहुत बहुत बधाई। आज हफ्ते भर से मनाए जा रहे जन औषधि सप्ताह का भी आखिरी दिवस है। इस प्रशंसनीय पहल के लिए भी मैं सभी Jan Aushadhi केंद्रों के संचालकों का, भारत सरकार का और इसमें सहयोग देने वाले सबका बहुत बहुत धन्यवाद भी करता हूं और अभिनंदन भी देता हूं। साथियों, Jan Aushadhi Diwas सिर्फ एक योजना को सेलिब्रेट करने का दिवस नहीं है, बल्कि उन करोड़ों भारतीयों, लाखों परिवारों के साथ जुड़ने का एक आत्मीयता का ये प्रसंग है, जिनको इस योजना से बहुत कुछ लाभ हुआ है, बहुत राहत मिली है। उनके माध्यम से और लोगों तक भी इस बात का व्यापक प्रचार करने का भी ये अवसर है, ताकि गरीब से गरीब व्यक्ति भी इस योजना का लाभ अवश्य ले। हर भारतवासी के स्वास्थ्य के लिए हम चार सूत्रों पर काम कर रहे हैं। पहला, हर भारतीय को बीमार होने से बचाने के लिए क्या-क्या किया जाए। दूसरा, अगर बीमार हो गया तो बीमारी की स्थिति में सस्ता और अच्छा इलाज हर नागरिक को कैसे मिले। तीसरा, इलाज के लिए बेहतर और आधुनिक अस्पताल हो, पर्याप्त संख्या में अच्छे डॉक्टर और मेडिकल स्टाफ हो, इसके लिए निरंतर प्रयास किया जा रहा है। और चौथा सूत्र है मिशन मोड पर काम करके चुनौतियों को समझना, उसका समाधान करना। प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि परियोजना यानी पीएमबीजेपी इसी की एक अहम कड़ी है। ये देश के हर व्यक्ति तक सस्ता और उत्तम इलाज पहुंचाने का संकल्प है। मुझे बहुत संतोष है कि अब तक 6000 से अधिक Jan Aushadhi केंद्र पूरे देश में खुल चुके हैं। जैसे जैसे ये नेटवर्क बढ़ रहा है, वैसे वैसे इसका लाभ भी और अधिक लोगों तक पहुंच रहा है। आज हर महीने, ये आंकड़ा बहुत बड़ा है, हर महीने एक करोड़ से अधिक परिवार इन Jan Aushadhi केंद्रों के माध्यम से बहुत सस्ती दवाइयों का लाभ ले रहे हैं। जैसा कि आपने अनुभव भी किया है, Jan Aushadhi केंद्रों पर मिलने वाली दवाओं की कीमत बाजार में जो दवाएं मिलती हैं उसी क्वालिटी की, लेकिन Jan Aushadhi केंद्र में 50% से 90% तक उसकी कीमत कम होती है। जैसे कैंसर की बीमारी के इलाज में जो दवा उपयोग में आती है, वो दवाई बाजार में करीब साढ़े छह हजार रुपये की मिलती है। वही दवा Jan Aushadhi केंद्र में सिर्फ साढ़े आठ सौ में उपलब्ध है। इससे पहले की तुलना में इलाज पर खर्च बहुत कम हो रहा है। मुझे बताया गया कि अभी तक पूरे देश में करोड़ों गरीब और मध्यम वर्ग के साथियों को पहले जो खर्चा होता था दवाई के लिए और अब जो खर्चा हो रहा है, करीब करीब दो ढाई हजार करोड़ रुपए इसकी बचत ये जन औषधि केंद्रों से जो दवाइयां ली उसके कारण हुआ है। हमारे देश के एकाध करोड़ परिवार के दो ढाई हजार करोड़ रुपया बचना ये अपने आप में उनकी बहुत बड़ी मदद है। साथियों, आज के इस कार्यक्रम में जन औषधि केंद्र चलाने वाले हमारे नए नए साथी भी जुड़े हैं। मैं इन जन औषधि केंद्र चलाने वाले सभी साथियों को हृदय से बधाई देता हूं, क्योंकि आप बहुत प्रशंसनीय काम कर रहे हैं। आपके इस काम को पहचान दिलाने के लिए सरकार ने इस योजना से जुड़े एक पुरस्कारों की शुरुआत करने का भी फैसला लिया है। मुझे विश्वास है कि इन पुरस्कारों से, इन अवार्ड से जन औषधि के क्षेत्र में एक नई स्वस्थ, हेल्दी हेल्दी कंपटीशन, स्वस्थ स्पर्धा शुरू होगी। और मुझे विश्वास है इस स्पर्धा का सबसे बड़ा लाभ गरीब को, मध्यम वर्ग को मिलने वाला है। आइए, आज मैं ज्यादा न बोलते हुए आप लोगों से बातें करना चाहता हूं। चर्चा की शुरुआत करते हैं। मुझे कहा गया है कि सबसे पहले ए फॉर असम, असम में हमें गुवाहाटी जाना है, तो सबसे पहले गुवाहाटी के सभी भाइयों बहनों को मेरा नमस्कार। हमारी एमपी साहिबान दिख रही हैं, हमारे कुछ मंत्री दिख रहे हैं, हमारे साथी सब वहां नजर आ रहे हैं। बताइए कौन बात करेगा?
नमस्कार मंत्री महोदया,
नमस्ते जी।
मेरा नाम अनुभव महंता है और तेरह साल पहले मेरा एक ट्रेन एक्सीडेंट हुआ था जिसमें से मैं 72 परसेंट फिजिकली चैलेंज हो गया। तो उसी टाइम से सर मैं सब हमेशा चाहता था कि पेशेंट या गरीबों के लिए कुछ किया जाए। तो तीन साल पहले मैं मुझे ये Jan Aushadhi के बारे में पता चला और उसके बाद हमने को ने एक इधर स्टार्ट किया और उसके बाद हम लोग का अभी दो Jan Aushadhi केंद्र है और हम लोग मेरा मित्रों मिलकर अभी तक छः गुवाहाटी में खुला हुआ है सर। और इसमें से हाँ सर।
क्या बताइए, बताइए अनुभव।
सर इसमें पहले पहले आदमी बहुत कम आता था, अभी धीरे धीरे करके सबको जान पहचान हुआ है और सबको इतना सस्ता में दवाई मिलता है तो बहुत अच्छा लगता है सर, क्योंकि इससे मैं अपना जीविका तो कर ही रहा हूँ, उसमें एम्प्लॉयमेंट जनरेट हो रहा है और ऊपर से सबका गरीबों का बहुत हेल्प हो रहा है सर।
चलिए, पहले तो आपको बहुत बधाई है क्योंकि आपने रोजगार तो कमाया लेकिन रोजगार का एक नया रास्ता खोजा जिससे आप कईयों की मदद कर रहे हैं। और आपने कहा कि आपके साथी भी इस नए नए काम में जुड़ रहे हैं। मुझे खुशी है, शायद वहाँ और भी कुछ लोग होंगे, बात करना चाहेंगे।
माननीय प्रधानमंत्री जी, मैं अशोक कुमार बेतला गुवाहाटी आसाम से बोल रहा हूँ। तो जय जिनेंद्र।
जय जिनेंद्र। आप आप बोलते चलिए, आप माइक की चिंता मत कीजिए, मुझे सुनाई दे रहा है।
मैं सर, मेरा ब्लड, हेलो सर,
अरे आप माइक की चिंता मत कीजिए भाई, वो जो ठीक कर रहे हैं, आप चिंता मत कीजिए माइक की, वो जो करते हैं करने दीजिए, अशोक जी को करने दीजिए।
मैं
सब लोग उनको, सब लोग मदद करने जाओगे तो क्या होगा भाई।
मैं ब्लड प्रेशर मैं ब्लड प्रेशर और डायबिटीज का पेशेंट हूँ। मेरा 2015 में हार्ट का बाईपास सर्जरी हुआ था। तो सर मैं लगातार पाँच वर्षों से, विगत चार वर्षों से मैं दवाई ले रहा था, अंग्रेजी दवाई। तो फिर मेरे मित्रों ने, परिचितों ने बोला कि यहाँ बेलतला गुवाहाटी में मोदी जी की एक दुकान इधर में खुली है, आपका यहाँ पूरा गुवाहाटी में मोदी जी के दुकान के नाम से ही यहाँ जाने जाते हैं आप सर। तो मैं यहाँ दुकान में पहले मेरा खर्चा आता रहा चौंतीस सौ रुपया लगभग, अभी चौंतीस सौ रुपया महीने का आता रहा।
कितना? तीन हजार चार सौ।
हाँ हाँ सर।
हाँ,
तो अभी मेरा जो वर्तमान खर्चा है वो यहाँ से लगभग नौ सौ रुपया महीने का ये होता है। तो मेरी लगभग पच्चीस सौ रुपया की ये होती है, आपकी बचत होती है। मैं ये बचत है, मेरी पोती है ये मनन्या, इसकी मैं आपके प्रधान ये जो सुकन्या योजना है ना, प्रधानमंत्री सुकन्या की, इसको मैं ये बचत में इसको मतलब कर रहा हूँ बचत।
क्या नाम है पोती का? नाम क्या है पोती का?
मनन्या बेताला सर।
मनन्या, वाह,
जय हिंद।
जय हिंद। मनन्या, दादाजी की सेवा करती हो कि नहीं करती हो?
करती हूँ दादाजी।
दादाजी की सेवा करती हो कि नहीं करती हो?
सर ये जो मैं शुगर की स्ट्रिप भी लेता हूँ, पहले मेरे खर्चा आता रहा उसमें आठ सौ साढ़े आठ सौ रुपया तकरीबन, अभी यहाँ पे दो सौ पच्चीस रुपया ये स्ट्रिप मेरे को मतलब यहाँ यहाँ मिलती है। तो ये सर ये योजना आप निरंतर आगे बढ़ाते रहिए। हमारी ये आसाम वासियों से यही आपसे मतलब अप, अपील है आपसे। और माँ कामाख्या का मैं परम भक्त हूँ सर, मैं आपके लिए ये चीर लाया हूँ आपके लिए।
वो चीर माँ कामाख्या का। तो
वो हमारे मंत्री जी वहां बैठे हैं, तेली जी को दे देना, वो पार्लियामेंट में आएंगे तो मुझे मिल जाएगी।
सर, सर मैं उसी की बदौलत से ही मैं मतलब माँ कामाख्या की से ही मैं और दुआ और दवाई से दोनों से ही मैं हुआ। दुआ माँ कामाख्या की और दवाई आपकी मोदी जी की सर। और मेरा पूरा परिवार, मेरा सहयोगी, ये सब, ये झंकार जी, दुधेड़िया जी, इन्होंने मेरे को मतलब बोले थे, बोले ये दवाई है जो आप मतलब मोदी जी की दुकान है, इनसे मतलब ये दवाई आप लीजिए। और सर कोरोना वायरस का आपको जो बीमारी चल रही है उसके बारे में आप मतलब सुझाव दीजिए सर।
चलिए अशोक जी, आप अपनी तबीयत की तो चिंता करते हैं, लेकिन आपको कोरोना वायरस से औरों की तबीयत की भी चिंता है, मुझे अच्छा लगा। और आपने Jan Aushadhi से जो पैसे बचे हैं और आपने जो मोदी की दुकान का नाम कहा है, मुझे कई जगह से पता चल रहा है कि सब लोग मोदी की दुकान बोल रहे हैं। आपके इस प्यार के लिए मैं आपका बहुत आभारी हूं। जहां तक आपने कोरोना वायरस की बात की, आप बैठिए, मैं बताता हूं। अनुभव आप भी बैठिए, अशोक जी आप भी बैठिए। जहां तक आपने कोरोना वायरस की बात की तो ये सही है कि बहुत से लोग इसे लेकर बहुत चिंता में है। मैं समझता हूं इसमें आपकी और हमारी, हम सबकी सतर्कता बहुत महत्वपूर्ण है। चाहे केंद्र सरकार हो या हमारी तमाम राज्य सरकारें हो या म्युनिसिपैलिटी हो, ग्राम पंचायत हो, सभी इस मामले को लेकर उचित इंतजाम और देखरेख में जुटे हुए हैं। हमारे पास कुशल डॉक्टर और मेडिकल स्टाफ भी है, संसाधन भी है और जागरूक आप जैसे अनेक नागरिक भी हैं। हमें बस अपनी सावधानियों में कोई कमी नहीं आने देनी चाहिए और ये भी समझ लेना चाहिए कि सावधानियां क्या है। बड़ी-बड़ी बातें नहीं है जी, ये अलग-अलग माध्यमों से आपको शायद पता भी चलता होगा, लेकिन हम सुनते हैं एक कान से दूसरे कान से निकाल देते हैं। मैं फिर से एक बार, जब आपने मुझे पूछा है तो मौका ले लेता हूं और आपके माध्यम से देश के सभी नागरिकों के लिए वो सारी बातें मैं दोहरा रहा हूं और मैं कहता हूं कि आप भी याद रखिए और हर स्कूल में, कॉलेज में, सब जगह पे बताइए।
देखिए क्या करना है। एक तो हमें बिना जरूरत के कहीं इकट्ठा होने से बचना होगा और दूसरा हमें बार बार जितना हो सके अपने हाथ धोते रहना चाहिए और बराबर सफाई करनी चाहिए। अपने चेहरे को, अपने नाक और अपने मुंह को बार बार छूने की हमारी जो आदत है, अब थोड़ा उस आदत को बदलना होगा। जितना हो सके इस आदत को हमें कंट्रोल करना है और धुले हुए हाथों से ही अपने मुंह को टच करना चाहिए। जानकारों का कहना यह है कि ये खांसते या छींकते समय जो छींटे निकलते हैं, सांस के साथ ऐसे छोटे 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 बिंदु निकलते दिखते भी नहीं है, उसमें जो भी संपर्क में आता है उसे ये फैलता है। ऐसे में जिस भी चीज पर ये छींटे गिरते हैं उसमें ये वायरस कई दिनों तक जीवित रह सकता है। इसलिए बार बार साबुन से हाथ धोना बहुत जरूरी है। एक और आदत हमें जरूर डालनी है। अगर खांसी और छींक हमें आती है तो कोशिश यही करनी है कि दूसरों पर इसके छींटे न पड़े और जो कपड़ा या रुमाल हमने छींकने के समय इस्तेमाल किया होता है उसे भी दूसरों के संपर्क में न आने दें। साथियों, जिन जिन लोगों को ये संक्रमण हुआ है उनको तो जरूरी निगरानी में रखा ही जा रहा है, पूरे वॉच में रखा जाता है। लेकिन अगर किसी साथी को शक होता है कि वो किसी संक्रमित साथी के संपर्क में आया है तो उसको बहुत घबराने की जरूरत नहीं है। अपने मुंह को मास्क से ढक करके या किसी बड़े कपड़े से ढक करके सबसे पहला काम करना चाहिए, किसी न किसी नजदीकी अस्पताल में चेक करवा लीजिए। ये बहुत जरूरी है। परिवार में जो बाकी लोग होते हैं उनको भी इन्फेक्शन होने की आशंका ज्यादा होती है। ऐसे में उनको भी जरूरी टेस्ट करा लेने चाहिए। ऐसे साथियों को मास्क भी पहनने चाहिए, ग्लव्स भी पहनने चाहिए और दूसरों से कुछ दूरी बना करके रहना चाहिए।
मास्क पहनना है या नहीं पहनना है, इसे लेकर जानकारों की अलग-अलग राय है, लेकिन ध्यान यही रखना है कि खांसते या छींकते समय जो हवा निकलती है, उसके साथ जो छोटे-छोटे बारीक ड्रॉप्स निकलते हैं, ड्रॉपलेट्स, वो दूसरों पर न जाएं। वैसे मास्क पहनते समय भी एक चीज ध्यान रखनी है, मास्क को एडजस्ट करते हमारा हाथ बार-बार मुंह को छूता है। इससे बचाव की जगह इन्फेक्शन फैलने की आशंका बढ़ जाती है। साथियों, ऐसे समय में अफवाहें भी तेजी से फैलती हैं। कोई कहता है ये नहीं खाना है, वो नहीं करना है, कुछ लोग चार नई चीजें लेकर के आ जाएंगे कि ये खाने से कोरोना वायरस से बचा जा सकता है, ढीकना करने से बचा जा सकता है। मेरी सभी देशवासियों प्रार्थना है, मेहरबानी करके इन अफवाहों से भी बचना है। आपको कुछ भी लगता है, जो भी करें, अपने डॉक्टर की सलाह से ही करें। हम स्वयं डॉक्टर न बन जाए। और हां, पूरी दुनिया आजकल नमस्ते की आदत डाल रही है। अगर किसी कारण से हमने ये आदत छोड़ दी है तो हम भी हाथ मिलाने के बजाय इस आदत को फिर से डालने का भी मैं समझता हूं ये उत्तम समय है। नमस्ते करके ही एक दूसरे को ग्रीट करना चाहिए। तो मुझे विश्वास है कि छोटी-छोटी बातें हैं, शायद डॉक्टर लोग भी आपको यही बताएंगे, आप भी सबको यही बताइए। डरावने, डरने की जरूरत नहीं है, भय पैदा करने की जरूरत नहीं है, अफवाहें फैलाने की जरूरत नहीं है, बस इतनी सी चिंता करनी है। आइए अब हम देहरादून चलते हैं आसाम से। मुख्यमंत्री जी को नमस्कार। चलिए, हमारे एमपी साहब भी बैठे हैं, काफी लोग दिख रहे हैं सब।
modi जी को सादर प्रणाम।
नमस्कार जी।
सर, मेरा नाम मुकेश अग्रवाल है। मैं देहरादून में कई Jan Aushadhi केंद्रों का संचालन करता हूं और ये प्रेरणा मुझे इसलिए मिली है कि यहाँ पे कुछ मरीज ऐसे थे जो दयनीय स्थिति में थे, मैं उनकी मदद करना चाहता था, पर वो महंगी दवाइयाँ होने के कारण मैं उन, उनको सहमत नहीं हो पाता था। तब मुझे Jan Aushadhi केंद्रों का पता लगा, माननीय मुख्यमंत्री जी से हमारा सहयोग है, तो फिर हमने जो है इसके लिए प्रयास किया, हमें चैरिटेबल ट्रस्ट बनाया, प्रयास चैरिटेबल ट्रस्ट। उसके बाद हमने लोगों को कुछ मुफ्त दवाइयाँ भी दी हैं, कुछ चैरिटी में भी दी हैं। अब सस्ती दवाइयों का हम डिस्प्ले करते हैं, लोगों को देते हैं, उनको बहुत फ़ायदा होता है। कुछ महिलाएं, ये महिला अस्पताल में हमारा एक है तो यहाँ महिलाएं होती हैं, कई गायनोलॉजिस्ट का बना हुआ है, तो यहाँ इन लोगों को बहुत फ़ायदा होता है।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपको। और कौन है जो बात करना चाहता है?
modi को नम- प्रणाम।
नमस्ते जी।
अब मैं, मेरा नाम दीपा शाह है। अब मैं
दीपा जी, आप बैठ करके बोलिए, मुझे लगता है आपको थोड़ा कष्ट हो रहा है। आप बैठ करके बोलिए, बैठ करके बोलिए। हाँ हाँ, बताइए दीपा जी।
modi जी, मेरे को सन ग्यारह में पैरालाइज पड़ा था, मैं बोल नहीं पाती थी, मेरा इस हॉस्पिटल में इलाज चलता था, दवाइयाँ बहुत महंगी आती थी, क्योंकि मैं मेरे हस्बैंड भी विकलांग हैं, घर चलाना बड़ा मुश्किल हो गया था। आपके द्वारा Jan Aushadhi दवाइयाँ मिली, मैंने का, का, खाना शुरू लिया और मेरी दवाइयाँ जो है पाँच हज़ार की आती थी और अब मेरी दवाएँ पंद्रह सौ की आती हैं, तो तीन हज़ार मुझे मिलता है। उससे मैं अपने खर्चा और फल फ्रूट वगैरह खाती हूँ। और मैं modi जी, मैंने ईश्वर को तो नहीं देखा, लेकिन मैंने आपको ईश्वर के रूप में देखा है। आपको बहुत बहुत धन्यवाद।
परेशान परेशान।
मैं और भी और बात भी कहना चाहती हूँ आपको। मुख्यमंत्री जी ने मेरी बहुत मदद की है और हमारे जो लोग हैं उन्होंने मेरी बहुत मदद की है। मुझे डॉक्टर ने जवाब दे दिया था कि मैं ठीक नहीं होंगी, लेकिन आपका आशीर्वाद, आपकी वाणी से मैं ठीक हो गई हूँ। पर मुझे फिर कहती हूँ मैं आपको, मैंने ईश्वर को, ईश्वर को नहीं देखा, मैंने आपको देखा तो ईश्वर के मुंह रूप में देखा है। अब मैं थोड़ा थोड़ा बोलने भी लग गई हूँ और लोग मेरी मदद करते हैं। मैं आपको बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहती हूँ। धन्यवाद।
दीपा जी, आप बहुत भावुक हो गई, लेकिन आपने अपनी हिम्मत से बीमारियों को परास्त किया है और ये आपका जो हौसला है ना, वो सबसे बड़ा भगवान है।
आपका हौसला ही आपका भगवान है। उसी हौसले ने आज आपको इतने बड़े संकट से बाहर निकलने की ताकत दी और आप निकली हैं। और मैं तो देख रहा था कि आप बिल्कुल साफ बोल रही हैं, एक एक शब्द समझ में आता है। तो आपका, आपको मन में कॉन्फिडेंस रहना चाहिए कि अब आप बहुत ही सरलता से बात बता रही है। और आपने सही कहा कि जेनरिक दवाएं कैसे आपका लाभ किया। पाँच हजार रुपया का खर्च होता था, पैंतीस सौ रुपया आपका बच रहा है। ये बात सही है कि कभी-कभी जेनरिक दवाओं के संबंध में आप इतना विश्वास से बोलती हैं और जेनरिक दवाओं में आपको भगवान दिखाई दिया है, फिर भी कुछ लोग बड़ी अफवाहें फैलाते रहते हैं और पुराने अ-, अनुभवों के आधार पर कुछ लोगों को ये भी लगता है कि आखिर इतनी सस्ती दवा कैसे हो सकती है, जरूर दवाई में ही कुछ गड़बड़ होगी, कहीं रंगीन गोलियां बना करके कोई नहीं दे रहा है, ऐसे भ्रम फैलाए जाते हैं। लेकिन दीपा जी, आपको देख करके पूरे देशवासियों को विश्वास होगा कि आपने जेनरिक दवाओं की ताकत क्या है, आज आपने सबूत के साथ उसको पेश कर दिया है। मैं समझता हूं किसी लेबोरेटरी से बड़ी लेबोरेटरी आज दीपा जी आपका अनुभव है। मैं ऐसे सभी साथियों को भी बता देना चाहता हूं कि ये दवाएं दुनिया भर के बाजार में उपलब्ध किसी भी दवा से जरा भी कमजोर नहीं है। हर क्वालिटी के तराजू पर ये बिल्कुल खरी उतरती हैं। ये दवाएं बेहतरीन लैब से सर्टिफाइड होती हैं। हर प्रकार की सख्त जांच से निकले दवा निर्माताओं से खरीदी जाती हैं। यदि किसी दवा निर्माताओं के विरुद्ध शिकायतें आती हैं तो उनके खिलाफ कड़ी कार्रवाई भी की जाती है। ये दवाएं भारत में ही बनती हैं, मेक इन India है, सस्ती भी है और भारत की बनी जेनरिक दवाओं की आपको खुशी होगी, सिर्फ देहरादून में नहीं, पूरी दुनिया में आजकल मांग है, डिमांड है। और हमारे ये दवा उत्पादक लोग हैं वो जेनरिक दवा आजकल एक्सपोर्ट करते हैं। सरकार ने हर अस्पताल के लिए जेनरिक दवाएं लिखना उन डॉक्टरों के लिए जरूरी कर दिया है। कुछ विशेष परिस्थितियों को छोड़कर डॉक्टर जेनरिक दवाएं ही लिखें, ये सुनिश्चित करना बहुत जरूरी है। और मेरा राज्य सरकारों से भी अनुरोध रहेगा कि वो लगातार अपने डॉक्टरों को ये बात के लिए कहते रहें ताकि वे जेनरिक दवाएं लिखें, ताकि गरीब पेशेंट को महंगी दवाएं खरीदना न पड़े। मेरा आप सभी साथियों से भी निवेदन रहेगा कि अपने अनुभवों को, दीपा जी जैसे एक करोड़ से अधिक परिवार हैं, आप अधिक से अधिक लोगों को ये बात पहुंचाइए। आपको जो लाभ हुआ है वो आप जितना कहेंगे उतना लोग ज्यादा मानेंगे। इससे जन औषधि का लाभ ज्यादा से ज्यादा मरीजों तक पहुंचेगा। modi की दुकान, modi की दुकान, जिसको लाभ मिल रहा है वो तो है, लेकिन अधिक लोगों को लाभ मिले, गरीब को लाभ मिले, तो हम लोगों को भी संतोष मिलता है। तो दीपा जी, मेरी आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं हैं। मुझे विश्वास है कि आप जो भी छोटी मोटी समस्या बची होगी उसको पूरी तरह परास्त कर दोगी और बिल्कुल ताकत के साथ बाहर निकलोगी। मेरी आपको बहुत शुभकामनाएं हैं। और ये तो देवभूमि है हमारा उत्तराखंड, तो तो सब देवों के आशीर्वाद आप पर बने रहे। बहुत बहुत धन्यवाद। आइए अब हम पुणे चलते हैं। कौन है पुणे में, कौन बात करेंगे?
नमस्ते modi जी, मेरा नाम ज़ेबा खान है, मैं पूना की रहने वाली हूँ। मेरी उम्र इक्यालीस साल की है और मैं किडनी पेशेंट हूँ। पहले हाँ, यही तो, छोटी आयु में मुझे ये बीमारी हो गई, बहुत परेशानी हो गई।
इतनी छोटी आयु में? अरे यार,
मिडिल क्लास फैमिली।
चलिए, अल्लाह ताला से मैं प्रार्थना करता हूँ कि इस संकट से आप बिल्कुल जल्दी से जल्दी बाहर निकलें।
जी ज़रूर। आपने जो Jan Aushadhi की शुरुआत की है वो बहुत बहुत फ़ायदा होता है मुझे उससे। पहले मैं ये दवाई आप बाईस सौ पच्चीस सौ में खरीदती थी, मेरा बजट पूरा हिल जाता था, ऐसा लगता था ये मुझे क्या हो गया, अभी मेरे बच्चों का कैसे होगा, कैसे मैं सब संभालूंगी। पर मुझे ये मालूम पड़ा पेपरों में इसमें कि जन Jan Aushadhi के में ये दवाइयाँ बहुत सस्ती मिलती है, तभी मैंने ये दवाइयाँ लेना शुरू कर दी। तो मेरे 800 रुपये में पूरी दवाइयाँ आती थी और मेरे बचे हुए पैसे मैं घर भी चला सकती थी, मेरे बच्चों के पढ़ाई के लिए यूज़ कर सकती। आज मुझे इसका बहुत फ़ायदा होता है, इसके लिए मैं आपका तहे दिल से धन्यवाद करना चाहती हूँ और चाहती हूँ कि और से और इसमें कामयाबी मिले और सब गरीबों को इसका फ़ायदा हो। मेरे जैसी कम उम्र में बीमारी होती है, इनका उनका भी फ़ायदा हो। और मैं ये बात, मेरे डायलिसिस, मुझे डायलिसिस चालू है, मैं ये सब जगह बताती हूँ कि ये दवाइयाँ यूज़ करें, सबको प्रचार करते रहती हूँ कि ये दवाइयों से अपना बजट भी सही रहता है और ज़्यादा खर्चा भी नहीं होता है। Thank you.
आपकी, आपके परिवार के कौन आए हैं?
बेटियाँ है यहाँ।
अच्छा, तो बेटियों को पढ़ाती हो?
हाँ।
काय नाव काय? मुलगीचं नाव काय?
अल्फिया खान।
हाँ, क्या पढ़ती हो बेटा?
मैं टेक्सटाइल डिज़ाइन कर रही हूँ।
अरे वाह, देखिए माँ को तो बीमारी हो गई, लेकिन इस बीमारी से अगर संभाल करके रहोगे तो सब ठीक हो जाएगा बेटा।
हाँ ज़रूर।
हाँ जी, हाँ जी। देखिए, सबसे पहले तो मैं आपकी बेहतर सेहत की कामना करता हूं और आपकी बेटियों को आप पढ़ा रही हैं और अच्छा पढ़ा रही है, इसलिए मैं आपको पहले बहुत बहुत बधाई देता हूं। वरना कभी बीमारी के कारण इंसान इतना परेशान हो जाता है कि परिवार की तरफ ही कौन किसकी सेवा करे, चिंता का विषय बन जाता है। लेकिन मुझे विश्वास है कि आप जरूर इस दवाई से आपको जो लाभ हुआ है, दो प्रकार के लाभ हुए हैं। एक तो आपने सर्वाधिक महंगा और कष्टदायक ये जो स्थिति से निकली है और उसमें से अब आपको कम से कम आर्थिक मदद मिल गई है, और इस व्यवस्था से जाने के कारण अब आपको दवाइयाँ तो सस्ती मिली हैं, डायलिसिस की सुविधा भी मिल रही है और आप अपने परिवार की भी अच्छी देखभाल कर पा रही हैं। मैं समझता हूं कि सरकार की कोई भी योजना जब पूरे परिवार का हित करती है, पूरे समाज का हित करती है, तो वो अपने आप में बहुत आशीर्वाद का कारण बनती है। और आपको जानकारी खुशी होगी, आज एक हजार से अधिक जरूरी दवाइयों की कीमत नियंत्रित होने से जैसे आपके पैसे बचे हैं, पूरे देश में जिन्होंने इसका फायदा उठाया है, करीब करीब साढ़े बारह हजार करोड़ रुपए आप जैसे नागरिकों के जेब में बच गए हैं, जो पहले उनको ज्यादा होना ही होना था, क्योंकि बीमारी में कहाँ जाएगा बेचारा, कर्ज लेना पड़ता था। करीब करीब 90 लाख गरीब मरीजों को आयुष्मान भारत योजना के तहत इलाज मिल चुका है। यही नहीं, स्टेंट्स और नी इम्प्लांट्स की कीमत भी कम होने से लाखों मरीजों को नया जीवन मिला है। सरकार का प्रयास ये है कि देश में लोगों को मेडिकल सुविधा के लिए ज्यादा दूर न जाना पड़े और इसलिए देश भर में हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर्स बनाए जा रहे हैं, नए मेडिकल कॉलेज बनाए जा रहे हैं, नए एम्स बनाए जा रहे हैं। इस वजह से देश में मेडिकल सीटों की संख्या में भी बढ़ोतरी हो रही है। ऐसे अनेक प्रयास चल रहे हैं जो देश में स्वास्थ्य सुविधाओं में व्यापक सुधार लाने वाले हैं। आइए, मैं आपकी बेटियों को और आपको अनेक शुभकामनाएं देता हूं। मैं आपसे इतना ही आग्रह करूंगा, जब भी मौका मिले आप औरों को भी जरूर बताएं कि आप Jan Aushadhi केंद्र की दवाइयां लीजिए, अपने पैसे बचाइए और पैसों का परिवार के लिए अच्छा उपयोग कीजिए। इतना मेरी तरफ से आप काम जरूर करिए। और फिर एक बार मैं आप सबको बहुत शुभकामनाएं देता हूं। आइए अब हम वाराणसी चलते हैं। चलिए, मेरी तरफ से भी सभी वाराणसी के भाइयों बहनों को हर हर महादेव। तो रंग, अभी तो बनारस होली के रंग में रंग गया होगा, हैं? रंगीली एकादशी किया होगा, अब होली के रंग में रंग जाओगे। हाँ बताइए, कौन बता रहा है?
नमस्कार प्रधानमंत्री जी, मैं अपर्णा कपुरिया आपके शहर वाराणसी से हूँ। सर, कल अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस है और मैं यहाँ वाराणसी में Jan Aushadhi स्टोर चलाती हूँ।
Jan Aushadhi स्टोर में एक रुपए का सैनिटरी नैपकिन मिलता है।
कितने सा, कितने समय से चला रही हो अपूर्णा जी?
अठारह महीने हो गए सर चलाते हुए।
अठारह महीने हो गए। हम्म।
जी जी। तो एक रुपए का सैनिटरी नैपकिन मिलता है। आ, जैसे कि आप महिलाओं के जी
अच्छा, मुझे ये बताइए कि Jan Aushadhi केंद्र आपको मिला तो किसी की सिफारिश लगानी पड़ी थी क्या?
जी जी बिल्कुल नहीं।
किसी को रिश्वत देनी पड़ी थी क्या?
मैंने अप्लाई किया था लाइसेंस के लिए और जी बिल्कुल नहीं।
किसी को रिश्वत देनी पड़ी क्या? नहीं, बिल्कुल नहीं। सच बताइए।
नहीं जी सर, सच सर।
अच्छा,
सर ऐसा नहीं है।
हाँ,
आ, हमको पता चला था ये लखनऊ से कि एक्चुअल में सर मैं आठ दस साल से मेडिसिन लाइन में हूँ और हम कैंसर मेडिसिन में काम कर रहे थे। तो उसके तहत मैं गरीबों को या ज़रूरतमंद को मेडिसिन देती थी, डिस्ट्रीब्यूट करती थी फ्री में। फिर हमको पता चला कि Jan Aushadhi में बहुत सस्ती दवाई हैं क्योंकि ये जेनेरिक मेडिसिन है। फिर हमने और अधिक पता करा और फिर लाइसेंस के लिए अप्लाई किया। फिर हमने Jan Aushadhi एक एक करके जिन जगहों पे ज़रूरत थी वहाँ स्टोर खोलना शुरू किया। अभी मेरे आठ स्टोर हैं बनारस में और एक रॉबर्टगंज सोनभद्र में है। तो आ, मैं फिर उसके बाद आ, ये इतनी कम आ, दाम की दवाइयाँ थीं ताकि लोगों को अधिक से अधिक इसका लाभ मिल सके, क्योंकि जो कैंसर की मेडिसिन होती है बहुत ज़्यादा कॉस्टली होती है सर। एक मेडिसिन होती थी तो अठारह सौ रुपये की, जहाँ पे आठ सौ की मिलती है Jan Aushadhi पे, प्रधानमंत्री Jan Aushadhi केंद्र पे आठ सौ रुपये में मिलती है। तो उसके बाद हम लोग को लगा नहीं ये तो बहुत ही अच्छा हो जाएगा अगर हम इस तरह से Jan Aushadhi स्टोर्स खोलते हैं और लोगों को अधिक से अधिक लाभ मिले इस चीज़ का। फिर हमने एक एक करके Jan Aushadhi स्टोर्स खोलना शुरू किया और अब पूरी तरह से मैं और मेरे पति, मेरे परिवार के सभी लोग इसी योजना में लगे हुए हैं ताकि लोगों को अधिक से अधिक अवेयर किया जाए जेनेरिक मेडिसिन के लिए और उनको अधिक से अधिक स्वास्थ्य लाभ हो सके, सस्ती दवाइयाँ मिल सके। और सर मैं बताना चाहूँगी कि जो सीनियर सिटीजन है और ये महिलाएं हैं, सबसे ज़्यादा लाभ उनको मिल रहा है, सबसे ज़्यादा, क्योंकि सीनियर सिटीजन है जो उनको उनकी पेंशन होती है वो सारी दवाइयों में खर्च हो जाती है, क्योंकि महीने की दवाइयाँ लेते हैं वो। अब क्या है कि जो पैसे बचते हैं वो अपने परिवार पे या पौष्टिक आहार लेने के लिए वो ख़त्म कर, यूज़ कर पाते हैं उन चीज़ों को। और महिलाएं हैं जो सैनिटरी नैपकिन नहीं भी यूज़ करती थी, मैं गांव में जाती हूँ, स्कूल भी अडॉप्ट करती हूँ और उनको अवेयर करती हूँ कि सैनिटरी नैपकिन कैसे वो यूज़ कर सकती हैं। इतने कम दामों में तो कोई भी ले सकता है। मैं तो अपने तरफ से देती भी हूँ उन लोगों को, लेकिन साथ ही वो स्टोर्स पे आके उन नैपकिन्स को ले सकते हैं, महीने का ले जाते हैं। तो सर मैं बताऊं कि महिलाएं आती हैं पूरे पूरे दो दो तीन तीन महीने का आस पड़ोस के लोगों का भी लेके जाती हैं अपने संग। और आ, मैं Jan Aushadhi मित्र
कहीं ऐसा तो नहीं है ना, कहीं ऐसा तो नहीं ना कोई एक रुपये में ले जाता है और जाकर के दो रुपये में बेचता है?
नहीं सर <laughs> ऐसा नहीं है सर, क्योंकि उस पर प्राइस लिखा हुआ है तो लोग इतने पढ़े लिखे तो होते ही हैं गांव में भी, अब कि ये जान सके कि ये कितने रुपए का है।
हाँ। अच्छा, पहले जितने लोग ले जाते थे, जितनी बहनें ये सैनिटरी नैपकिन ले जाती थी, अब संख्या बढ़ी है क्या?
जी जी बहुत ज़्यादा सर, बहुत ज़्यादा। मैं पर मंथ चार लाख नैपकिन तो बेचती ही बेचती हूँ अपने स्टोर से मैं सर।
और बिल्कुल गरीब गरीब माँ बहनों को भी पता है कि ऐसा लेना चाहिए, उसका उपयोग।
आ, बिल्कुल बिल्कुल पता है सर, पता है। वही सर मैं बताने जा रही हूँ कि मैं जन औषधि मित्र एक मेरी मुहिम चलती हैगी, जिसके तहत मैं महिला मित्रों को जोड़ती हूँ और वो अधिक से अधिक और महिला मित्रों को अपने साथ जोड़ती हैं, ताकि माउथ पब्लिसिटी से और लोगों को पता चल सके कि यहाँ कितने कम दामों में सैनिटरी नैपकिन है, साथ ही दवाएं भी कितने। जो हमारे यहाँ काम करती हैं महिलाएं, वो बीच में क्या करती थी, दवाइयाँ छोड़ देती थी सर, और पता चला कि फिर ऐसे ही आ रही हैं, बीमार पड़ रही हैं, बच्चे सफ़र कर रहे हैं, लेकिन अब वो कंटिन्यूसली रखती हैं उन दवाइयों को। और मेरी महिला मित्रगण जो हैं वो इस मुहिम में सबसे आगे रहती है, ताकि उनको बराबर अवेयर करती रहे कि हमें और भी आठ दस लोगों को आगे आगे बताते जाना। इसके लिए मैं एक लॉटरी सिस्टम में निकालती हूँ सर, ताकि जो आगे लोग बता रहे हों कि महिला मित्र क्यों बनाएं हम, तो उनको जब वो लोग महिला मित्र अपने साथ लाती हैं या कोई भी वर्ग के लोग लाते हैं या पुरुष भी हो सकते हैं उसमें, तो फिर हम उनके लिए लॉटरी निकालते हैं और उनको दवा फ्री देते हैं, ताकि उनका एक जोश बरकरार रहे कि अच्छा हम इस मुहिम से जुड़े हैं तो इसके हमारे क्या लाभ है।
अरे वाह, इस इसके लिए आप बधाई के पात्र हैं।
तो महिला मित्र इस तरह से एक हमारी सर आप देख भी सकते होंगे मेरे पीछे बहुत सारी मेरी महिलाएं मित्र इकट्ठी हैं आज यहाँ पर अधिक से अधिक मात्रा में। और सर मैं बस ये भी बताना चाहूँगी कि मैं अपने स्टोर के माध्यम से मैंने पच्चीस, लगभग पच्चीस लोगों को रोजगार दिया हुआ है, और साथ ही उसमें महिलाएं भी हैं, दिव्यांग भी लोग हैं, अदर लोग भी हैं सर। तो इसलिए इस योजना से हम लोग को अलग अलग तरीके से लाभ हुआ है सर, और ये लोग महसूस कर पाते हैं आज के टाइम में सर। सर जैसे आप महिलाओं के लिए अनेक स्वास्थ्य योजना लाए, टॉयलेट है, उज्ज्वला है, सैनिटरी नैपकिन्स लाए, और आपने समाज की पुरानी सोच को चुनौती दी और ये बिल्कुल मन में आपने चिंता नहीं की कि समाज कैसा रिएक्ट करेगा, तो इसके लिए तो सबसे पहले हमारी बहनें और हम आपके बहुत बहुत आभारी हैं सर।
मैं मैं आपका बहुत आभारी हूँ। ये सफलता मेरे कारण कम है, ये सफलता इसलिए है कि आप जैसी लाखों सक्रिय जागरूक बहनें अब इस काम को आगे बढ़ा रही है, और इसके लिए मैं आपको बहुत बहुत बधाई देता हूँ। और आपने इसको सिर्फ व्यवसाय नहीं, एक जीवन का मिशन बना दिया है, और आपने लोगों को जागरूक भी करना और लोगों को मदद पहुंचाना, ये सारे काम आपने किए हैं। इसके लिए मैं बधाई देता हूं। और बनारस का मैं हूं, आपने मुझे एक नया आइडिया दिया, वो आइडिया लोगों ने सुना कि आपने महिला मित्र का एक संगठन खड़ा किया है। मैं और भी जन औषधि केंद्र के जो लोग बैठे हैं, मैं चाहूंगा कि बनारस का ये जो बहन अपूर्णा का जो अनुभव है उसमें से आप भी जरूर सीखें। महिला मित्रों का एक संगठन खड़ा करके, खास करके सैनिटरी नैपकिन और पर्सनल हाइजीन में कैसे चिंता करनी चाहिए। अगर हमारी बहन बेटी माताओं के पर्सनल हाइजीन में हम मदद कर पाएं तो हमारा समाज बहुत जल्दी स्वस्थ होता है, आने वाले बालक भी स्वस्थ होते हैं। और इस काम को करने के लिए मैं बहुत बहुत बधाई के साथ, और बनारस वासियों का उत्साह तो बड़ा देखते ही बनता है, मैं सबको नमस्कार करता हूं और सबको फिर से एक बार होली की शुभकामनाएं देता हूं। चलिए आइए, बनारस से हम सीधे चलते हैं, बनारस से हम सीधे चलते हैं जम्मू कश्मीर के पुलवामा में। आइए पुलवामा में बात करेंगे। हाँ बताइए।
अच्छा अच्छा करें। आदाब जनाब।
आदाब आदाब।
आदाब जनाब। मेरा नाम गुलाम नबी डार है जनाब। पेशे से मैं वकील हूँ और घर में ज़मींदारी का काम भी करते हैं जनाब। हालात की वजूहात की बिना पर कश्मीर के अक्सर लोग बीमारी के शिकार हो गए और उनको महंगी कीमत पर दवाएं मिलती थी। तो अब जब से आपने ये स्कीम जनाब चालू की है, इससे लोगों को काफ़ी फ़ायदा मिला है, लोगों को राहत मिली है और हर कोई इस वक्त ये कहता है कि हमें अब बीमारी पर ज़्यादा पैसा खर्च नहीं होता है। ये जनाब आपने इंसानियत की खिदमत के लिए कदम उठाया है। हम आप, आप बहुत इसकी तारीफ़ करते हैं क्योंकि आपने ये कदम गरीबों के लिए उठाया है। और यहाँ जनाब ये डिस्ट्रिक्ट, ये डिस्ट्रिक्ट तक महदूद नहीं रहना चाहिए। ये जो स्कीम है ये जो गांव गांव में फैलनी चाहिए जनाब, क्योंकि गांव के लोग अक्सर जनाब बेचारे अनपढ़ होते हैं, गरीब होते हैं और उनका गुजारा भी नहीं होता है और लाचार होते हैं। ये कर्जा है और हालातों ने उनको भी दबा के रखा है। ये स्कीम गांव गांव तक जानी चाहिए ताकि आपका ये पैगाम तमाम लोगों तक पहुंच जाएगी, क्योंकि आप तो इंसानियत की खिदमत कर रहे हैं। इंसानियत की खिदमत ही सबसे बड़ी इबादत है। इबादत, इबादत बजुज़, इबादत बजुज़ खिदमत खलक ने, ये हज़रत सादी ने कहा है जनाब कि सबसे बड़ी इबादत जो है वो खिदमत खलक है। आप तो वो करते हैं, जिस तरह आप, आप कोशिश करते हैं, इंशाअल्लाह खुदा आपको कामयाब करे नेक इरादों में, हमारे मुल्क में और हमसाए ममालिक में आपकी सहायता से, आपकी आपके इस जो आप खुदा अल्लाह ताला ने आपको सूझबूझ दिया है, इससे ठीक है।
गुलाम नबी जी, आपको कितना लाभ हुआ इस इस योजना से?
मुझे
आपको स्वयं को कितना फायदा हुआ?
मुझे जनाब या मुझे कम से कम दस हज़ार रुपये खर्च होता था इसे पर, दो दो जनाब बहुत सी तक, तकालीफ होते थे, दवाएं लिखते थे डॉक्टर साहब, हम बड़ी बड़ी ये कंपनी के दवाएं हम लेते थे।
दस हजार रुपया?
तो फिर हमें पता चला कि नहीं यहाँ से ये स्कीम चालू हो गई, हमने हम भी इस, इस इसका टेस्ट करेंगे। हमने वहाँ वहाँ दवाएं लाई, वो कम कीमत पर मिली और इस वक्त मुझे जनाब वो दस हज़ार के बजाय एक हज़ार रुपये खर्च होता है,
ओ, नौ हजार रुपया बच रहा है। चलिए,
नौ हज़ार रुपये बच गए, बहुत फायदा आ गया। आप जनाब सिर्फ हमारी तरफ से यही गुजारिश है कि ये गाँवों तक फैलना चाहिए, जो बड़े बड़े
मैं मैं गुलाम नबी जी आपका बहुत आभारी हूँ। बहुत अच्छा सुझाव आपने दिया है और यही बड़े दिल के इंसान का काम है कि आपको फायदा हुआ इतना नहीं, लेकिन आप चाहते हैं कि जम्मू कश्मीर के दूर दूर पहाड़ों में, गांवों में भी ये व्यवस्था मिलनी चाहिए। मैं आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने औरों की चिंता की और आपने मुझे अच्छा मार्गदर्शन किया।
चाहिए। बिल्कुल
मैं आपका आभारी हूँ। और गुलाम नबी साहब, आप बैठिए आराम से। मेरे लिए खुशी है कि मेरे यहाँ दिल्ली में भी मेरे एक मित्र हैं, वो भी आप ही के नाम है उनका, गुलाम नबी। आप जानते हो भली भांति। अब आप गुलाम नबी जी मिलेंगे तो मैं उनको बताऊंगा कि आज मुझे पुलवामा में एक सच्चे अर्थ में गुलाम नबी के दर्शन करने का मौका मिला।
जनाब।
ये मैं जरूर उनको बताऊंगा। गुलाम नबी जी, आपकी जो दिक्कतें हैं इनमें लगातार दवाओं की जरूरत रही है। हमें संतोष है कि जम्मू कश्मीर में जन औषधि योजना के तहत आप जैसे साथियों का बहुत लाभ हो रहा है। और आपने सही कहा, जम्मू कश्मीर हो, नॉर्थ ईस्ट हो या दूसरे पहाड़ी और आदिवासी क्षेत्र, यहां पर जन औषधि योजना को विस्तार भी देना है और सारी दवाएं उपलब्ध रहे ये सुनिश्चित करना भी जरूरी है। और हमारे साथी मंत्री श्री मनसुख भाई इसी विभाग के मंत्री हैं, वो आज आपके बीच में बैठे हैं, तो आपके सुझाव उन्होंने सुने हैं, तो मुझे पक्का भरोसा है कि वो तुरंत आपके इस सुझाव पर काम करना शुरू करेंगे। अब जम्मू कश्मीर की और लद्दाख में जो नई व्यवस्थाएं बनी हैं उनसे इस प्रकार की सुविधा में और तेजी आएगी। पहले की केंद्र की योजनाओं को वहां लागू कर पाना बहुत मुश्किल होता था, लेकिन अब ये अड़चनें हट गई हैं। बीते डेढ़ साल में जम्मू कश्मीर में अभूतपूर्व तेजी से विकास का काम चल रहा है। इस दौरान साढ़े तीन लाख से ज्यादा साथियों को अकेले जम्मू कश्मीर में आयुष्मान योजना से जोड़ा गया है। तीन लाख बुजुर्ग महिलाएं, दिव्यांगजन, उनको सरकार की पेंशन योजना से जोड़ा गया है। जहां तक स्वास्थ्य सुविधाओं की बात है तो वहां नए एम्स और दूसरे मेडिकल कॉलेज पर भी काम तेजी से चल रहा है। जम्मू कश्मीर के विकास में आ रही ये तेजी अब और बढ़ने बढ़ने वाली है। अब सही मायने में सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास की भावना यहां जमीन पर उतर रही है। आइए इंसानियत के इस माहौल से और गुलाम नबी साहब का बड़ा आशीर्वादपूर्ण बातचीत से मुझे आज बहुत संतोष हुआ और मुझे आप सबकी सेवा करने का मौका मिल रहा है। आइए अब कश्मीर से कन्याकुमारी, यानी अब हम दक्षिण में तमिलनाडु में कोयम्बटूर चलते हैं। कोयम्बटूर में बात करेंगे।
Good morning, uh, Modi ji.
वणक्कम।
Vanakkam, vanakkam, Modi ji. <laughs> Uh, my name is Shiril Balakrishnan. We are running uh, nearly 32 Jan Aushadhi medical stores
हाँ हाँ,
and uh, in Coimbatore. And uh, last uh, year we have started a clinic inside Jan Aushadhi Kendra. I mean, we, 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 we have a clinic inside the Jan Aushadhi uh, clinic inside the clinic. And uh, Modi, it's called Modi Clinic, sir.
Modi clinic.
We are charging only 50.
modi clinic.
Yes, yes, sir. We are charging only 50 rupees consulting fee. We have nearly 12 doctors. We have dental uh, department here.
हाँ हाँ,
And we're charging only 50 rupees for all the treatment, consulting fee. And uh, the poor uh, get the uh, medicine also very less from Jan Aushadhi uh, clinic. I mean, uh, Jan Aushadhi Kendra and clinic consulting fee is very low. Uh, so the clinic, we have started a private clinic, but people call as this Modi clinic. <laughs> So uh, now, now we are planning to uh, start more uh, venture uh, clinic uh, like this, Modi ji. Me and uh, my wife is doing this. I'll introduce my wife, Deepa Balram.
Namaste, Modi. Namaste, Modi ji.
Deepa ji वणक्कम।
Vanakkam, vanakkam. How are you, sir?
I am fine,
Thank you.
I am trying my level best to keep fit.
All right, good. <laughs>
और कौन बात करेगा?
हमारे मंत्री किशन जी भी आज आपके बीच में बैठे हैं, जरूर अपनी बातें बता देना, उनसे मुझे पता चल जाएगा। <laughs> हाँ बताइए।
नमस्ते, नमस्ते modi जी।
नमस्ते
मेरा नाम गीता, मेरा नाम गीता है। मैं कोयम्बटूर में रहने वाली हूँ। मेरा एज 60। मेरे को 2 साल से ये डायबिटिक्स है। एक साल पहले बाहर दिखाती थी, पर मंथ दो साल हो, दो हज़ार, दो हज़ार होता था, मगर अब, अब यहाँ आपके अस्पताल में दिखाने थे 600 से 700 तक होती। अब पर मंथ, पर ईयर 35,000 मेरे को बचत होती है। अब मैं अच्छी हूँ, आसपास वालों की भी बताती हूँ, यहाँ वहाँ चीप एंड बेस्ट मिलता है वहाँ करके बताई।
गीता जी, आपको फायदा हुआ है?
बहुत ही फायदा हुआ, अभी मैं बहुत ही अच्छी हूँ।
चलिए, तो modi क्लिनिक आपके काम आ रहा है
अच्छा, हाँ, बहुत ही काम आ रहा है। मेरे बच्चों को भी अच्छे यहाँ पर लेकर आती हूँ, मेरे पोते पोते को सब यहाँ पर लेकर आती हूँ। बस।
मेरी तरफ से। हाँ बताइए, कुछ कहना है आपको?
आप तमिल में बोलूँ क्या आपके पास?
हाँ हाँ बोलिए, तमिल बोलिए। मैं तो एक भारत श्रेष्ठ भारत को लेके चलता हूँ।
<laughs>
<laughs>
நூறு ஆண்டு நீங்கள் நல்லா இருக்கணும். உங்கள் சேவை நாட்டுக்கு சேவை. Thank you sir.
बहुत बहुत शुभकामनाएं तमिलनाडु। हाँ किशन बताइए, किशन बताइए क्या क्या।
मानव सेवा ही माधव सेवा ऐसा बता रहे।
हाँ जी,
मानव सेवा ही माधव सेवा, भगवान का सेवा है जनता।
वाह वाह वाह, जन सेवा प्रभु सेवा। वणक्कम वणक्कम,
आपका आपका नाम?
And good morning also.
Good morning.
My name is my name is P. George Stephen, age 72. I am coming from Erode in Tamil Nadu, near Coimbatore, 105 kilometers.
Erode.
Yes. Then very recently, you have opened medical stores at Erode also. Past one year, I am purchasing medicines from that medical store. It is price, cost of the price is very low. And, uh, compared to private medical stores, this is very easy to purchase. So I request you to kindly open many more medical stores around the in Tamil Nadu, especially in village side. And also I request you to kindly control the coronavirus all over in India. That is my ambition and my wish. Thank you.
Thank you, thank you. We'll try our level best to expand as many as Jan Aushadhi Kendra in the nook and corner of the country. We will try our level best, and even Tamil Nadu will also be beneficiary. Thank you.
वणक्कम टू एवरीबॉडी इन तमिलनाडु। मुझे बताया गया कि अब मुजफ्फरपुर बड़ी बारिश चल रही थी, लेकिन अब बारिश के बाद फिर से सब लोग मैदान में आ गए हैं।
वणक्कम वणक्कम।
आइए, मुजफ्फरपुर को, बिहार के सब नागरिकों को बहुत बहुत नमस्ते। और होली की तो बड़ी जोरों की तैयारियां चलती होगी आपके यहाँ।
नमस्ते मोदी जी।
नमस्ते
मैं पंकज कुमार झा मुजफ्फरपुर जिले के बिहार से हूँ। मैं एक दिव्यांग भी हूँ। विगत सात वर्ष पहले नक्सलाइट हमला में बम से मेरा हाथ उड़ गया था। मैं दर दर का ठोकर खा रहा था कि मैं अब विकलांग हो गया, अब मुझे कौन खाना खिलाएगा, मुझे कौन कपड़ा पहनाएगा। मैं इसके लिए मैं व्याकुल हो रहा था। लेकिन कहते थे कि हे भगवान, अब मेरा क्या होगा। लेकिन भगवान ने मुझे आप जैसे मुझे भगवान मिला दिया। मैं पेपर में पढ़ा ना तो लिखा हुआ था प्रधानमंत्री Jan Aushadhi खोले। मैंने खोला, जब खोले ना मोदी जी तो मेरा दुकान मेरा कम चलता था, लेकिन लोग आते थे, मैं विश्वास दिलाता था। लेकिन धीरे धीरे आकर कहते कि मोदी जी का दुकान है। हम कि जी मोदी जी का दुकान है। अच्छा दवाई है क्या? जो दवाई होता था ना देते थे, जो नहीं होता था ना तो मैं ऑर्डर लिख लिया करता था और बोलते थे कि माता जी चाचा जी एक सप्ताह में दे देंगे। मैंने पॉज से ऑर्डर किया, तुरंत आता था, दवाई भी सबको मिलता था। सब यही कहते थे कि मोदी जी का दुकान है, मोदी जी का दुकान है।
पंकज जी, मैं पहले तो आपको बहुत बहुत साधुवाद देता हूं।
सर कल
इतना बड़ा नक्सली हमला हुआ, आपका एक हाथ चला गया, लेकिन आपने हिम्मत नहीं हारी और आप अपने हौसले को लेकर के आपने अपने जीवन को लोगों की सेवा में लगा दिया।
जी।
तो पंकज जी, आप सचमुच में अभिनंदन के अधिकारी हैं। और आपका जैसे लोगों का जीवन जब एक तरफ कोई बम फेंक करके आपको आपकी हत्या के पर तुला हुआ है, आपको दिव्यांग बना देता है, आपका हाथ चला जाता है, आप प्रतिशोध के बजाय सेवा के अंदर अपनी शक्ति खपा रहे हैं, ये अपने आप में बहुत बड़ा प्रेरक उदाहरण है। और इसलिए पंकज जी, सबसे पहले तो आज मैं आपको नमन करता हूं और आप सही मायने में Jan Aushadhi की भावना का प्रतिनिधित्व करते हैं। ये योजना, अब बैठिए पंकज जी, ये योजना सस्ती दवाओं के साथ साथ आज दिव्यांगजनों सहित अनेक युवा साथियों के लिए आत्मविश्वास का एक बहुत बड़ा साधन बनी है। Jan Aushadhi केंद्रों के साथ साथ डिस्ट्रीब्यूशन, क्वालिटी टेस्टिंग लैब, ऐसे अनेक दूसरे साधनों का भी एक पूरा नया नेटवर्क तैयार हो रहा है, उसका विस्तार हो रहा है, जिसमें हजारों युवा साथियों को रोजगार के नए अवसर मिल रहे हैं। जहां तक दिव्यांगजनों का सवाल है तो मेरा हमेशा से मानना है कि उनके सामर्थ्य का और बेहतर इस्तेमाल किया जाना चाहिए। 21वीं सदी में भारत की अर्थव्यवस्था में दिव्यांगजनों के कौशल को, उनकी प्रोडक्टिविटी को राष्ट्र के विकास में अधिक से अधिक हिस्सेदार होना जरूरी है। यही कारण है कि बीते पांच वर्षों से दिव्यांगजनों की सुविधा और उनके कौशल विकास को लेकर व्यापक ध्यान दिया जा रहा है। दिव्यांगों को शिक्षा, रोजगार और उसके अधिकार उसको देने के लिए जरूरी कानून भी बदलाव किए हैं। निश्चित रूप से Jan Aushadhi जैसी हमारी योजनाओं में भी दिव्यांगों की अधिक से अधिक भागीदारी हम सभी को सुनिश्चित करनी है। और हमारे मंत्री जी वहां बैठे हैं, हमारे सांसद वहां बैठे हैं। एक प्रकार से आपने इस Jan Aushadhi केंद्र का एक बहुत बड़ा उत्सव खड़ा कर दिया है। तो मैं सचमुच में आज जहां जहां देश के कोने में मुझे बात करने का मौका मिला है, आप लोग ने समय निकाला, लेकिन एक बात है, Jan Aushadhi केंद्र सच्चे अर्थ में जनशक्ति बन रहे हैं। सरकार देश में स्वास्थ्य सुविधाओं का विस्तार करने के लिए हर संभव प्रयास कर रही है। Jan Aushadhi योजना को भी और अधिक प्रभावी बनाने के लिए निरंतर काम चल रहा है। इसके साथ साथ जरूरी ये है कि देश का हर नागरिक स्वास्थ्य के प्रति अपने दायित्व को भी समझे। हमें अपने जीवन में, अपनी दिनचर्या में स्वच्छता, योग, संतुलित आहार, खेल और दूसरे व्यायाम को जरूर जगह देनी चाहिए। मैं माता पिता से भी आग्रह करूंगा कि बच्चों को पढ़ने के लिए आप जितना आग्रह करते हैं, खेलने के लिए भी उतना ही आग्रह कीजिए। बच्चे का अगर दिन में चार बार पसीना नहीं आता है, उतना मेहनत नहीं करता है, तो माँ बाप ने चिंता करनी चाहिए। फिटनेस को लेकर हमारे प्रयास ही स्वस्थ भारत के संकल्प को सिद्ध करेंगे। मैं एक बार फिर Jan Aushadhi केंद्र के इस अभियान में जुड़ने के लिए जो Jan Aushadhi केंद्र चला रहे हैं उनको भी अनेक अनेक शुभकामनाएं देता हूं। देश के कोटि कोटि जन अभी भी इस व्यवस्था से अपरिचित है। मैं आपको भी कहूंगा, मैं मीडिया के साथियों को भी कहूंगा कि ये मानवता का काम है, सेवा का काम है। आप अपनी तरफ से भी इसका भरसक प्रचार कीजिए, प्रसार कीजिए और गरीब से गरीब लोग इन सुविधाओं का लाभ लें। आप किसी न किसी की जिंदगी में मददगार होंगे। इस काम को आप सब में मिलकर के करें। आप सबको फिर से एक बार बेहतर स्वास्थ्य की मंगल कामनाएं करता हूं। आप सबको होली के पावन पवित्र त्योहार की भी बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं। और जैसा मैंने प्रारंभ में कहा था, ये कोरोना वायरस के नाम पर डरने की जरूरत नहीं है, जागरूक होने की जरूरत है, अफवाहें फैलाने की जरूरत नहीं है। उसमें जो डूज एंड डोंट्स है उसका पालन करने की जरूरत है। अगर इतना हम कर लेंगे तो हम विजयी होकर के आगे बढ़ेंगे। मेरी फिर से एक बार आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत धन्यवाद।